Hello everyone, welcome back to the channel. I hope you all are doing fine. तो आज के वीडियो में हमारा जो टॉपिक है वो है cutting of spring, और ये एक ऐसा टॉपिक है जिसमें काफ़ी सारे स्टूडेंट्स अपने आप को कॉन्फिडेंट नहीं फील कर पाते हैं। तो बिलीव मी, अगर आप ये वीडियो पूरा देखते हो तो इसके बाद आप स्प्रिंग से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम इस टाइप की, अगर दो ब्लॉक को अटैच कर दिया स्प्रिंग से, कोई सा भी स्प्रिंग कट कर दिया, इन सब टाइप के प्रॉब्लम्स को आप करने में कोई दिक्कत नहीं आने वाला आपको। So let's start the video. तो प्रॉब्लम करने से पहले एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है वो देख लेते हैं हम। ये क्या देख रखा है, यहाँ पे तीन ब्लॉक्स हैं जिन्हें दो स्प्रिंग की हेल्प से अटैच किया गया है, राइट। इस, ये स्प्रिंग एस वन बोल दो आप, ये spring S two. Spring S one का टेंशन टी वन है, स्प्रिंग एस टू का टेंशन टी टू है, ठीक है। तो हमें याद ये रखना है कि जस्ट आफ्टर कटिंग मैंने इस दोनों में स्प्रिंग में से ये एस वन स्प्रिंग जो है इसे कट कर दिया, तो जस्ट आफ्टर कटिंग जो होता है उस स्प्रिंग का टेंशन ज़ीरो हो जाता है। क्या याद रखना है अपने को? अपने को बस ये याद रखना है कि जैसे ही हम किसी स्प्रिंग को कट करेंगे उसका टेंशन ज़ीरो हो जाएगा, ठीक। और जो बचा हुआ स्प्रिंग है वो वैसे ही रहेगा, उसे हमें कुछ नहीं करना है। जिसका मैंने कट किया वो ज़ीरो हो जाएगा। जैसे कि इसमें टी वन को कट किया तो टी, टी वन कितना हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा, और ये टी टू वैसे ही रह जाएगा। तो हम अपने पहले प्रॉब्लम की तरफ चलते हैं। इसमें बोल रखा है सिस्टम इज़ इन इक्विलिब्रियम और एक्सेलरेशन ऑफ ब्लॉक्स, दोनों ही ब्लॉक्स का हमें बताना है। जब एस वन को कट कर दिया जाता है, एस वन ये स्प्रिंग है, एस टू ये स्प्रिंग है, ठीक है, इसे कट कर दिया जाता है। लेकिन कट करने से पहले हम ये चीज़ देख लेते हैं इसमें टेंशन कितना है। वो बहुत ही आसान है, देख लो आप, ये थ्री एम का ब्लॉक रखा हुआ है तो इसका कितना हो जाएगा, three M G, three M plus M, इसका कितना टेंशन हो जाएगा, फोर एम जी। काफ़ी आसान है। थ्री एम का ब्लॉक रखा हुआ है तो इस, इस स्प्रिंग का टेंशन कितना हो जाएगा, three M G, three M plus M ऊपर वाले का कितना हो जाएगा, फोर एम जी, राइट। अब हमें क्या बोल रखा है कि एस वन स्प्रिंग को इसने कट कर दिया, S one, S one spring को इसने किया कट, तो कट करने के बाद हमारा जो फिगर आने वाला है कुछ ऐसा आएगा। तो हमने पहले ही डिस्कस क्या कर लिया है कि जैसे ही कट करेंगे किसी भी स्प्रिंग को तो उसका टेंशन ज़ीरो हो जाता है। तो यहाँ पे ये वाला टेंशन जो है वो ज़ीरो हो जाएगा, उसे हमें नहीं देखना है कुछ भी। कट करने के बाद अपना कुछ फिगर ऐसा हो जाएगा, ये टेंशन ऊपर वाला ज़ीरो हो जाएगा, फिगर हमें ऐसा दिखेगा, एम एम रह गया, रह गया, ये थ्री एम रह गया, और इसका टेंशन कितना है, थ्री एम जी, ओके। तो ये थ्री एम जी क्या होगा, दोनों ही ब्लॉक पे लगेगा, इस पे इधर, इस पे इधर, स्प्रिंग का फोर्स दोनों तरफ से लगेगा, राइट, थ्री एम जी। अब हमें क्या देखना है, ब्लॉक्स का अपना फोर्स कितना होता है, तो इसका इधर थ्री एम जी नीचे, इसका कितना एम जी नीचे, राइट। तो इस वाले ब्लॉक का एक्सेलरेशन कितना हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा।
कैसे ज़ीरो हो जाएगा? एक्सेलरेशन क्या होता है? Net pulling force, net pulling force three M G minus three M G upon mass कितना? थ्री एम, ये तो ज़ीरो ही हो गया, ठीक है। ऊपर वाले का देखते हैं, इसका देखें तो नेट पुलिंग फोर्स कितना हो जाएगा? थ्री एम जी और एम जी। एक्सेलरेशन कितना हो जाएगा? Net pulling force four M G, three M G नीचे, एम जी नीचे, upon M total, M total कितना है? एम। तो ये फोर जी किधर की तरफ जाएगा? नेट फोर्स का डायरेक्शन कितना है? नीचे की तरफ, तो फोर जी से नीचे जाएगा ये। नेक्स्ट वाला प्रॉब्लम करते हैं और अच्छे से क्लियर होने वाला है। अब क्या बोल रखा है इसने? एस टू को कट कर दिया। तो जब हम एस टू को कट करें, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा? थ्री एम जी वाला पार्ट ये ज़ीरो हो जाएगा, वो वैसे ही रहेगा फोर एम जी, राइट। तो अगर मैंने एस टू स्प्रिंग को कट किया तो हमारा फिगर कुछ ऐसा आने वाला है, क्योंकि यहाँ का टेंशन ज़ीरो हो गया, यहाँ पे अब कुछ है नहीं। और इसमें टेंशन कितना आपने कैलकुलेट किया था? फोर एम जी था, नीचे का थ्री एम जी, ऊपर का फोर एम जी। तो फोर एम जी है इस वाले स्प्रिंग का टेंशन, तो फोर एम जी इधर भी लगेगा, राइट। और ये इसका अपना कितना लगेगा? एम। यहाँ पे ये फिक्स्ड है, यहाँ पे कुछ नहीं होगा। यहाँ पे थ्री एम वाले पे देखें तो ऊपर वाला स्प्रिंग मैंने क्या कर दिया कट, उसका टेंशन हो गया ज़ीरो, तो ऊपर इस वाले ब्लॉक पे कुछ नहीं होगा, इसका अपना फोर्स बस नीचे लगेगा थ्री एम जी, ठीक है। एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा? थ्री एम जी बाई कितना? थ्री एम, और किधर की तरफ होगा? नीचे की तरफ होगा, राइट। नेट फोर्स नीचे की तरफ है। अब इस वाले में देखते हैं नेट फोर्स कितना है, फोर एम जी, एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा? Four M G minus sorry M G upon mass, ये three M G upon M, ये कितना? थ्री जी, किधर की तरफ? फोर एम जी वाला बड़ा है एम जी से, तो ऊपर की तरफ। तो I hope कि आपको क्लियर हो रहा होगा। चलते हैं नेक्स्ट प्रॉब्लम में, और भी आसान होने वाला है। इसमें हमें तीन ब्लॉक से अटैच कर रखा है, तीन स्प्रिंग से, ओके। तो इसमें भी सिंपल सबसे पहले क्या करेंगे हम, मेरा पहला काम होना चाहिए कि टेंशन देख लें स्प्रिंग्स में कितना है। यहाँ पे थ्री एम ब्लॉक है तो यहाँ पे थ्री एम जी, यहाँ पे टू एम थ्री एम, यहाँ पे कितना फाइव एम जी, यहाँ पे कितना हो जाएगा three two five one six, six M G. सारे ही स्प्रिंग का हमें टेंशन पता चल गया। अब किस स्प्रिंग को कट किया जाए, चलो स्प्रिंग टू को कट करते हैं हम। कट कर दिया अब स्प्रिंग टू को। अब हमें बताना है कि सारे ही ब्लॉक्स का एक्सेलरेशन क्या है। तो जैसे ही कट किया वहाँ टेंशन ज़ीरो हुआ, फिगर कुछ इस तरह आ गया, राइट। तो अब इसे हमें भूल ही जाना है, जो कट कर देते हैं उसका टेंशन ज़ीरो हो जाता है। इस फाइव एम जी को अभी हम याद रखना ही नहीं अब हमें। तो अब हमें देखना है कि एम वाले ब्लॉक पे क्या इसका कितना था, सिक्स एम जी, तो इस पर सिक्स एम जी ऊपर की तरफ लगेगा और इसका अपना वेट एम जी नीचे लगेगा, ठीक है। इस वाले ब्लॉक पे देख लेते हैं, क्या बोला मैंने, ऊपर वाले को कट कर दिया है इस वाले एस टू स्प्रिंग को, तो उसे हमें ध्यान ही नहीं देना उस पर। तो अब इस पर देख लेते हैं, इस टेंशन कितना था इसका, थ्री एम जी, पहले टेंशन पे आप कॉन्सेंट्रेट करो, इस वाले ब्लॉक पे भी लग जाएगा ये थ्री एम जी। ओके, अब टेंशन तो लिख दिया मैंने, अब देख लेते हैं कि इसका अपना कितना है। अपना भी नीचे थ्री एम जी, इसका अपना नीचे टू एम जी। अब सिंपल है, एक्सेलरेशन लिखना है हमें। एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा यहाँ पे, six M G minus M G upon mass, तो ये कितना हो जाएगा फाइव जी। किधर की तरफ, सिक्स एम जी बड़ा है एम जी से, ऊपर ज़्यादा फोर्स है उधर की तरफ। ब्लॉक को देखते हैं तो इसका एक्सेलरेशन हम क्या लिख सकते हैं, नीचे three M G two M G, net pulling force कितना है फाइव एम जी, ऊपर तो कुछ लग नहीं रहा है, राइट, अपॉन मास कितना है इसका टू एम, तो ये कितना अपना आ गया फाइव बाई टू जी। किधर की तरफ होगा, सारा ही फोर्स तो इस पर नीचे ही लग रहा है, तो नीचे की डायरेक्शन में एक्सेलरेशन इसका होगा। अब इस वाले को देखो, यहाँ पे क्या हो गया, थ्री एम जी ऊपर लग रहा है, थ्री एम जी नीचे लग रहा है, तो एक्सेलरेशन कितना हो जाएगा ज़ीरो। तो I hope कि आपको क्लियर हुआ होगा। क्या करना होता है हमें, सिंपल हमें पहले क्या देख लेना होता है, टेंशन देख लेना होता है। Three M G, five M G, six M G. Tension लिखने में कोई दिक्कत नहीं है अब, राइट। अब किसी भी स्प्रिंग को कट करें वहाँ का टेंशन हमें ज़ीरो कर देना है। जैसे ही इसका कट किया मैंने, इसका ज़ीरो कर दिया, उसके बाद फिगर कुछ ऐसे बना लिया, इसका कट कर दिया, इसको हटा दिया मैंने, इसको ऐसे यहाँ पे ड्रॉ किया, इसको यहाँ पे ड्रॉ किया। अब जब सिक्स एम जी पता है अपने को तो सिक्स एम जी इस पर लगा देंगे। यहाँ पे थ्री एम जी पता है तो थ्री एम जी इधर भी लग जाएगा, इधर भी लग जाएगा, राइट। यहाँ पे क्यों नहीं लग रहा है, यहाँ पे ये फिक्स्ड है, ओके, इसलिए नहीं लगा रहे हम। यहाँ पे अगर कोई ब्लॉक होता तो उधर भी सिक्स एम जी लग जाता, ओके। तो उसके बाद एक्सेलरेशन कैसे लिखते हैं, net pulling force upon total mass. तो जो कट करते हैं उसे हमें भूल जाना होता है। तो I hope कि आपको ये क्लियर हुआ होगा और अच्छा लगा होगा ये वीडियो। तो आप इसे लाइक करो, कमेंट करो, कमेंट में हमें बताओ, शेयर करो अपने फ्रेंड्स के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.